हाय गाइस, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope अच्छे होंगे। और आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं जो भी छात्र Bsc 2nd year में है और हम बॉटनी का सेकंड पेपर लेके आए 2021 के improvement Exam या फिर बैक पेपर के लिए, और जिनके छात्र में बैक पेपर या इम्प्रूवमेंट में Mcq क्वेश्चन आ रहे हैं, मतलब कि ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन आ रहे हैं, तो उन छात्रों से कहना चाहेंगे कि वो हमारी पीडीएफ को डाउनलोड कर ले। पीडीएफ का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। पीडीएफ का लिंक कहाँ है? डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। कोई भी इशू आ रहा है कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। ओके, तो हम स्टार्टिंग करते हैं। और हाँ, सेमेस्टर बाई एग्जाम की भी बहुत जल्दी तैयारी स्टार्टिंग कर देंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो फर्स्ट ईयर में छात्र हैं उनके लिए, और बाकी 2022 में के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी देंगे। आप चिंता मत करिए, हम आपसे वादा करते हैं कि आपको पिचासी परसेंट दिला के रहेंगे पर सब्जेक्ट में। मैंने पिचासी परसेंट पर सब्जेक्ट में एक भी जो क्वेश्चन बता रहा हूँ एक भी बाहर नहीं आ जाएगा। मैं वादा करता हूँ कि आपको फेल नहीं होने दूंगा। जाओ, ये Paper Hacker आपसे वादा करता है, जो खोल रहा हूँ उन क्वेश्चनों को पढ़ के चले जाओ, आपको फेल करने वाला कोई पैदा नहीं है। समझ रहे हो? तो इस क्वेश्चन को देखो, पहला क्वेश्चन है पादप कोशिका के अल्ट्रा स्ट्रक्चर के बारे में। अभी ऐसा कोई जन्मा नहीं है आपको जो पैदा कर, मतलब कि फेल कर सके, समझ रहे हो? तो वो हिसाब करो। मतलब एक मैं आपको एक मोटिवेशन दे रहा हूँ कि याद रखो कि आपको जब भी पेपर करने जाओ तो उसमें कॉपी को पूरा भरना है। देखिए, जब रिटन एग्जाम होया करे तो कॉपी को साली को छोड़ो मत मेरे हिसाब से, और ये आपको कॉमन करना है। पहले वो क्वेश्चन करेंगे जो हमें याद होगा। पहले सबसे पहले लॉन्ग क्वेश्चन किए जाते हैं, उसके बाद में शॉर्ट क्वेश्चन किए जाते हैं, जो जो याद है, चाहे वो पांचवा क्वेश्चन क्यों ना हो। आपको चौथा छोड़ दिया हमने, ऐसा कर दिया, ऐसा कुछ, जो क्वेश्चन याद है पहले वो करेंगे, उसके बाद में हम पहुंचेंगे कहाँ, जो हमें याद नहीं है वो भी करेंगे। आपको कैसे करेंगे, मैं जो बता रहा हूँ इन क्वेश्चनों के अलावा कुछ नहीं आने वाला है। मानते हैं मैंने जो आपको बताया और आपने बस एक दो बार पढ़ा उस क्वेश्चन को, ज़्यादा रटा नहीं, पढ़ा नहीं, रटा नहीं, मतलब एक दो बार पढ़ा, थोड़ा बहुत समझ में आया, बना बना के आप उसको लिख दोगे, इतना आपको पता है। तो आप क्या करेंगे, उसको फटाक से जाएंगे और उसके बारे में बना बना के बना बना के कॉपी को भर देंगे। मतलब कि कॉपी को भरना है, उसके आधार पे ही भरना है। ये नहीं कि अपनी बस लव स्टोरी स्टार्ट कर दी और बस गए थे यहाँ गए वहाँ गए घूमने, वो मत कर देना। बहुत सारे छात्र ऐसे ही करते हैं, पता नहीं कौन सी स्टोरी कर देते हैं, पड़ोसी की या पड़ोसी की, पता नहीं किस किस की स्टोरी सुना देते हैं। तो ऐसा नहीं करना बेटा, शिक्षक शिक्षक की तरह सोचता है। ओके, याद रखना, वही सोचना है आपको, फालतू कुछ नहीं करना। आप छात्र हो, आपकी बुद्धि बहुत अच्छी होगी। आप देखो, इस आपके इस टाइम वो है जो आप जो सोचोगे आपको वो मिलेगा। एक टाइम वो होगा जो आप जो सोचोगे वो आपको कभी नहीं मिलेगा, तो वो टाइम मत गवाओ, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, गल्जी कम्प्लेक्स के कार और बरकों के देखेंगे, ठीक लगा लो, उसके बाद बात करेंगे हम लोग, ज़्यादा टाइम बर्बाद नहीं करना, ठीक है। तो गल्जी कम्प्लेक्स उनके कार्यों के बारे में देखेंगे, केंद्रक की संरचना देखेंगे, माइक्रोसोम क्या होते हैं ये पढ़ेंगे, जैविक विकास क्या होता है इसको पढ़ें, जीन की अन्य क्रियाओं को पढ़ेंगे, सूत्र लगा लो।
अर्धसूत्री विभाजन, समसूत्री विभाजन, अर्धसूत्री या सूत्री विभाजन को ही समसूत्री विभाजन कहते हैं, सूत्री विभाजन को ही समसूत्री विभाजन कहते हैं। आपको घबराना नहीं है, ठीक है। कोश का विभाजन क्या होता है वो आप पढ़ेंगे। कोश का विभाजन, टिक लगाओ कोश का विभाजन पे, कोश का विभाजन, टिक लगाओ फटाफट, लगा लिया। मेंडल के तीनों नियम को पढ़ेंगे, टिक लगाया आपने, ठीक है। म्यूटेशन को पढ़ेंगे, म्यूटेशन के टाइप को पढ़ेंगे, गुणसूत्र में होने वाले परिवर्तन, गुणसूत्र माइक्रो, ऊपर मैंने माइक्रोसोम बता रखा है, ठीक है। द्विनिषेचन आप देखो फर्स्ट पेपर में भी आपको बताया था, ये पढ़ेंगे आप। ये तो उसका आ गया यार, सॉरी एक मिनट रुको, सेकंड पेपर है ये तो, गल्जी कम्प्लेक्स वाला। उसके बाद में देखो यहाँ से आएंगे ये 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 हो गया, ठीक है, गल्जी कम्प्लेक्स ये वाला हो गया। मैंने सेकंड पेपर आपको मैंने ऊपर बता दिया, ये ये गल्जी कम्प्लेक्स के बारे में बताया था, दूसरा दो बार पेज खिंच गया है, कोई बात नहीं। यहाँ तक हमारे पहुँच गए थे, यहाँ तक, ठीक है। मेंडल के नियम बता दिए थे आपको। और देखो ये वाला क्वेश्चन पे टिक लगाओ, दोबारा से लगा दूँ, चलो देखो गल्जी कम्प्लेक्स पर टच करेंगे, उसका माइक्रोसोम, ठीक है, और जीन के अन्य क्रियाओं के लिए, जैविक विकास के लिए, ठीक है। उसके बाद में अर्धसूत्री विभाजन, समसूत्री विभाजन, ये, और कोश का विभाजन, ठीक है। ये करने के बाद में पहुंचेंगे हम नीचे। म्यूटेशन क्या है, टाइप और गुणसूत्र में होने वाले परिवर्तन, गुणसूत्र को ऊपर पढ़ लोगे तो वही हो जाएगा। इकोसिस्टम मोस्ट इंपोर्टेंट है, इकोसिस्टम को पढ़ो। और हाइड्रोसेस और जीन इकोलॉजी क्या होती है इसको पढ़ो, जीन इंजीनियरिंग को पढ़ो, माइटोकॉन्ड्रिया पढ़ेंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट है, ठीक है। लार ग्रंथि गुणसूत्र के बारे में देखेंगे, ठीक है। और जैसे देखिए लैम्प्रबेस क्रोमोसोम्स, इसको देखेंगे, बी क्रोमोसोम्स वगैरह, ये सब जब गुणसूत्र पढ़ेंगे, उसके टाइप पढ़ेंगे तो वही सबको देखने को मिलेगा, ज़्यादा वो मत करो, ठीक है। और हर देखिए यहाँ बोला गया है हरित लवक क्या होता है इसको देखेंगे, और बैंक क्रॉस देखेंगे, टेस्ट क्रॉस देखेंगे, कार्बन चक्र देखेंगे, ठीक है, लैमार्कवाद देखेंगे, लैमार्कवाद, नव डार्विनवाद, डार्विनवाद, ये डार्विनवाद, लैमार्कवाद, ये दोनों देखेंगे, ठीक है। पैरा देखो पैरामिंट, ऊर्जा पैरामिंट जो होता है वो यही होता है, पैरामिंट ऊर्जा पैरा मोस्ट इंपोर्टेंट है, याद रखना। खाद्य श्रृंखला, खाद्य फूड, ये शॉर्ट में आपको देखने मिलेंगे। बहुव्रता क्या होता है इसको देखेंगे आप, ठीक है। प्रेरित जीन उत्प्रेरण क्या होता है इसको देखेंगे, उत्परिवर्तन, प्राथमिक उत्पादन, देखिए पौधों में लिंग निर्धारण किस प्रकार से होता है, सेक्स डेवलपमेंट प्लांट, इसको देखेंगे आप लोग, ठीक है। और यही बस इतना क्वेश्चन पढ़ना है, बाकी कुछ नहीं देखना है, बस हो गया। नाइट्रोजन चक्र और देख लेना, क्रॉसिंग ओवर देखो, क्रॉसिंग ओवर भी देख लेना, ठीक है, बस ये इतना देख लेना है, ठीक है। और सहप्रभावता क्या होती है इसको पढ़ लेना, सहप्रभावता को, बस इतना है। देखो ये तुम्हारे सब कुछ पढ़े हुए हैं पिछले, मतलब कि अभी मैंने एग्जाम के, बस आपको बस एक बार देखना है, बाकी कुछ नहीं करना।
एक बार इसको रिपीट करना है, मतलब थोड़ा सा देखना है, बाकी कुछ नहीं करना। राइबोसोम पढ़ लेना, ribosome, chromosome, ribosome most important है, ठीक है। और देखो ये बॉल जब ये आएगा ना प्लांट कोशिका अल्ट्रा स्ट्रक्चर, कोशिका का अल्ट्रा स्ट्रक्चर मोस्ट इंपोर्टेंट रहेगा, ये लॉन्ग में पूछेगा। लेकिन यहाँ से जो मैंने क्वेश्चन बताया ये अथवा में लॉन्ग दोनों हो सकते हैं, तो आपका जो अकेला पेपर हो रहा है जिन छात्रों का, वो इसको तैयार कर लें। बाकी MJPRU रोल करने के लिए तीनों को एक साथ दे दूंगा, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।